ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस रोईतायन, यो वाचिंग रेस्सल चैटर्स से तो, WWE के औरिजिनल प्रेंस ये थे, कि मैंस के ऐलेमेशन चेम्बर मैच में हमें पार्टिसमेंट देखने को मिलेंगे Elias, Braun Strowman, John Cena, Roman Reigns के साथ-साथ, Seth Rollins और Jason Jordan लेकिन फिलाल Jason Jordan के बारे में रिपोर्ट ये आई, कि Jason Jordan की इंजिरी उससे भी जाला खतरनाक है जैसे कि WWE सोच रही थी, और श्याद ऐसे में हो सकता है कि हमें Jason Jordan ठीक से WWE में कोई मैच लड़ते वे दिखाई ना दे, तो Seth Rollins का Elevation Chamber मैच में ना होने की पीछे बड़ा कारण यही है कि Jason Jordan Elevation Chamber मैच में कमपीट नहीं कर सकते क्योंकि आपको बता दो कि Seth Rollins का Elevation Chamber मैच में आने का कारण ही यह था कि WWE Seth Rollins और Jason Jordan के बीच हम भी कुछ दिखाना चाते थी, क्योंकि Seth Rollins का Universal Championship की पिक्चर में आने का तो कोई भी चांस नहीं है और मकसा Seth Rollins को Elevation Chamber मैच में लाने का यही था कि बाद में जाकर WWE Jason Jordan और Seth Rollins के बीच कोई मैच प्लैन कर सके अब Jason Jordan तो हो गया बुरी तरह से इंजड और इसी वज़े से WWE को अपने प्लैन्स में कुछ बड़े चेंजिस करने पड़े और Seth Rollins और Jason Jordan को Elimination Chamber मैच से हटा दे गया साथी साथ हमने आज की रौ में एक Unexpected Change देखा जह हमने देखा कि Current Intercontinental Champion The Miz ने भी Elimination Chamber के इस मैच के लिए Qualify कर लिया तो ऐसे में आपके दिमागों भी सवाल आया होगा क्या कि क्यों The Miz को डाला गया है Elimination Chamber मैच में उनके पास तो पहले से एक Intercontinental Championship है तो Current Plans के हिसाब से मैं आपको इतना बता सकता हूँ कि WWE शायद हमें Elimination Chamber मैच में कोई एंगल दिखा है The Miz और Finn Balor के बीच और Next Week हमें एक Fatal 4-0 मैच देखने को मिलेगा जो कि होगा Finn Balor, Matt Hardy, Bray Wyatt and Apollo Crews के बीच और जो भी Superstar इस मैच को जीतेगा वो Qualify कर जाएगा Elimination Chamber मैच के लिए तो ऐसमें WWE जो चीज हमे Elimination Chamber मैच में दिखाना चाहते हैं Jason Jordan और Seth Rollins के बीच तो शायद हमें अब Elimination Chamber में यही चीज देखने को मिले दमेज और Finn Balor के बीच और इसके बाद हमें Finn Balor और Miz के बीच इंटर कॉंटिनेंटर चैंपरशिप के लिए रेसल मीनिया में भी मैच देखने को मिल सकता है अब शायद लग रहोगा कि यह कहना काफी जल्दी बाजी होगी कि Fatal 4 में मैच में Finn Balor ही जीतेंगे लेकिन अगर आप Finn Balor के अलावा दूसरी Superstar को देखे वहाँ पर है Matt Hardy, Brie Wyatt और Apollo Crews तो Matt Hardy और Brie Wyatt के भी शायद हमें Elevation Chamber में सिंगल स्मैश देखने को मिलेगा तो ऐसे में उनका चांस लगता नहीं और क्या आपको लगता है कि Apollo Crews का कौलिफाई करेंगे Elevation Chamber मैच के लिए में सीधा सीधा मतलब यहीं बनता है कि इस मैश में जीतोगी Finn Balor की और वो हमें मैंस के Elevation Chamber मैश में दिखाए देंगे जैसे कि मैंने अपनी प्रेडिक्शन वीडियो में भी कहा था एक सवाल यह भी कि Seth Rollins क्या करेंगे Elevation Chamber पेपर वीव में तो पहले जब जेसन जॉर्डन के इंजिरी के बार में रिपोर्ट आए कि उनकी इंजिरी काफी ज़्याता सीरियस है तो मुझे ऐसा लगा कि Royal Rumble के बाद शायद हमें जेसन जॉर्डन टीवी पर दिखाई नहीं देंगे और जैसे कि हमने एक रॉम में देखा भी था है कि जेसन जॉर्डन और सेट रॉलिंस नमें दोनें रॉकियी एपिसोड में दिखाई नहीं दे लेकिन फिर आज हमने देखा कि सैथ रॉलिंस नникомरें दोनी हमें रॉक के अपिसोड में दिखाए दिए और और वह कुछ ना कुछ हमें Seth Rollins और Jason Jordan के बीच दिखाना चाहती है, तो ऐसे में ये काफी confusing है कि एक तरफ Jason Jordan injured है, लेकिन फिर भी वो rock एपिसोड में आ रहा है, फिर भी WWE उनका कोई एंगल दिखा रही है, Seth Rollins और Jason Jordan के साथ, तो अभी इस बात में कहना बहुत जल्दी बाजी होगी, कि क्या हमें Seth Rollins और Jason Jordan के बीच मैच देखने को मिलेगा, क्योंकि ऐसे में Jason Jordan injured है, या फिर से हमें कोई tag team में देखने को मिलेंगे, मुझे उमीद हैं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके बताने कि आपको क्या लगता है, कि ऐलमेशन शेमर मैच में क्या होगा, और Seth Rollins और Jason Jordan के बीच आए कोई मैच होना चाहिए, या नहीं, इस साथ आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ, उस बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजे, तकि आपको मैच चैनल पर इसी तरह से WWE की अपडेट्स, न्यूज, डिमर्स और कुछ इंट्रस्टिंग बात जानने को मिलती रहें, So see you guys in my next video.